हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में। आशा करती हूँ बहुत ही अच्छे हैं, खुश हैं। तो आइए आज हम बनाते हैं बाटी सपटा। ये स्वीट डिश में आता है, तो कोई कोई को पता नहीं है, कोई कोई को पता है। तो मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स ले लिया यहाँ पे, तो बता देती हूँ। मैं गुड़ से बनाऊँगी, तो गुड़ आधे किलो ले ली, दो नारियल मैंने पीस करके ले लिए इसे ग्रेट कर कर, और दूध ले लिया मैंने। आप मिल्क ना लेके पानी भी डाल सकते हैं। और मैंने एक कप मैदा ले लिया छान करके, और आधा कप लिया मैंने राइस फ्लोर, और उससे आधा कप मैंने लिया सूजी। सूजी कोई से भी चल जाएगा, मोटी पतली, नहीं तो आपको डाउट लगता है अगर, तो आप कर सकते हैं, पीस के भी ले सकते हैं। तो चलिए हम इन्हें अभी घोल बना लेते हैं, साइड में रखते हैं, फिर इनका जो टॉपिंग बनाएंगे। तो हमें अभी क्या करना है, एक हैंड मिक्सर लेंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे। हालांकि ये तो मीठा स्वीट डिश है, फिर भी हम थोड़ा सा नमक डालेंगे, नहीं तो फीकी लगती है हमें। आप अगर नहीं पसंद करते हैं तो मत डालिएगा, और पूरी वीडियो देखते जाइएगा। आप गुड़ की जगह में चीनी भी डाल सकते हैं, दोबारा बता रही हूँ मैं। तो शुगर में भी बन जाते हैं और नारियल में भी बना सकते हैं, नहीं तो आप सिर्फ मिल्क मिल्क पाउडर से भी बना सकते हैं। तो मैंने इस तरह घोल बना करके रख लिया है, और थोड़ा सा अगर मिल्क चाहिए तो डाल सकते हैं, पानी चाहिए तो डाल सकते हैं आप। फिर थोड़ा इस तरह पतली होना चाहिए, इस तरह नहीं घना होना चाहिए, थिकनेस थोड़ा ठीक ठीक होना चाहिए।
तो यहाँ पर मैंने एक पैन रख दिया, इसमें हम डाल रहे हैं आधा किलो गुड़ और लो टू मीडियम कर लिया हमने। गैस को फ्लेम तेज नहीं होना चाहिए क्योंकि गुड़ जल भी सकता है, इसलिए हमने स्लो फ्लेम करके अभी रख दिया पाँच मिनट के लिए। जब तक मेल्ट ना हो जाते हैं हम नारियल नहीं ऐड कर सकते हैं। पूरी वीडियो देखते जाइएगा, अगर अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करिएगा। और जो नए फ्रेंड्स आए हैं मेरे चैनल में सब्सक्राइब करना ना भूले प्लीज़। तो चलिए पाँच मिनट के बाद मिलते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं हमारा गुड़ और नारियल की हमने मसाला बना लिए हैं, जो बाटी सप्ता में डालेंगे ना, ये अच्छी तरह टॉपिंग बनना चाहिए छिपछिपा सी। और जो डो मैंने अभी मिक्स करके रखी है, वो डो में भी कोई कोई शुगर ऐड करते हैं तो हमने नहीं किया। आपको अगर पसंद है, नहीं तो ज़्यादा मीठा मीठा हो जाती है ना, इसलिए हमें अच्छी नहीं लगती है। आपको अगर अच्छी लगे तो आप डो में भी मिक्स कर सकते हैं। तो हमारे जो बाटी चपटी की जो टॉपिंग है बनके रेडी हो चुका है एकदम। हम ठंडा कर लेंगे और एक तवा रख देंगे और हम डो को चेक कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर गुड़ को मेल्ट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे ना, जो नारियल है हम ऐड कर देंगे। मैंने नारियल की जो ब्राउन हिस्सा है ना, वो उनको मैं नहीं निकाली क्योंकि गुड़ के साथ हमारा जो टॉपिंग बना रहे हैं, इसलिए अगर शुगर के साथ बनाते हैं तो वाइट वाइट रहता है ना, तो निकालने की ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ पर ऑयल ले लिया और ऑयल को अच्छी तरह फ्राइंग पैन में ऑयलिंग कर लेंगे इस तरह। और इन्हें भी हम चेक कर लेंगे। ये देखिए इस तरह होना चाहिए। हमने घोल बना लिया, घोल को भी इस तरह एकदम स्मूथ होना चाहिए। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं एक कड़छी लेके। तो इस तरह आप देख सकते हैं हम एक बार ग्रीज करने के बाद ना और ऑयल नहीं डालना चाहिए क्योंकि बहुत ही ऑयली ऑयली हो जाती है, इसलिए हम दोबारा इस्तेमाल नहीं किए। और एक दो इस तरह बन सकता है। मैंने यहाँ पर सेकंड बाटी सप्ता भी बना लिया, इस तरह एकदम देख सकते हैं। तो दोस्तों देख लीजिए मैंने कितने सारी बाटी सप्टा हमारे बन के रेडी हो गया है। तो आप भी बनाइए, खाइए। और हमने जो टॉपिंग बनाया था काफ़ी सारे ये भी बच गया है, ये भी स्टोर करके हम रख सकते हैं, दो चार दिन में बना भी सकते हैं। और जो मैंने दो बनाई थी इसकी, वो भी आप रख सकते हैं, दो तीन दिन फ्रिज में रख के बारी बारी बना के भी खा सकते हैं। तो चलिए और एक नई रेसिपी के साथ मुलाकात होती है। बाय बाय, thank you कीमती समय देने के लिए।